हेलो डियर स्टुडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है शौरफ क्लासेज फॉर हिस्ट्री आज मैं बिये समिस्टर थर्ड के पेपर सीसी सिक्स से एक टॉपिक जिसका नाम है पेपर सीसी सिक्स का इससे एक नए टॉपिक आपके सामय रखने वाला हूँ जिसका नाम है पुनर जागरन जिसे हम लोग इंग्लिश में रेनेसा के नाम से भी जानते हैं तो चलिए बिना समय गवाय हब अपने विशे को स्टार्ट करेंगे पुनर जागरन इससे हम संबंदित हमें प्रशन इस तरह से भी पूछे जा सकते हैं कि पुनर जागरन क्या है इसकी उपलब्धियों का वर्णन करें ठीक है चलिए स्टार्ट करते हैं पुनर जागरन उस काल को कहा जाता है जो लगबग 1380 से आरंब हुआ जब लोगों ने प्राचीन युनान एवं भ्रोम की कला और साहित में विशेश रूची लेनी शुरू की किन्तु पुनर जागरन इतने ही तक ही सीमित नहीं था या वह काल था जब इरोपिय निवासियों ने जीवन के प्रती अपना दिश्टिकून बदल दिया और वे अपनी समस्याओं एवं स्वयम विचार करने लगे समस्याओं पर स्वयम विचार करने लगे उन्हें इस बात की अनुभूती हुई कि मानल जीवन का अपना महत्व है मनश्य की समस्याओं का अध्यन होना चाहिए वे अब समाज के सामंती समिठन से संतुस्ट ना रहे अब वे चर्च के सिध्धानतों की सच्चाई में संदे करने लगे और प्रतेक बात को तर्क की कसोटी पर कसने लगे अता पुनरजागरन एक ऐसा बहुत धिक एवं उदार संस्कृतिक आंदुलन था जिसमें प्राचीन यूरोप की प्रेड़ना के आधार पर नए यूरोप का निर्मान हो रहा था तथा आलोजनात्मक एवं अनवेशनात्मक प्रवृतियां जन्म ले रही थी जिस समय यूरोप में पुनरजागरन संबव हुआ उस समय मद्यवगीन यूरोप का समाज रूडीक रस्त था सामन्तवादी समाज में चर्श का प्रभाव जन जन के जीवन में चाया हुआ था सामन्त की हवेली गिर्जागर आधी महतुपूर्ण स्थान होते थे साधर नरक्ती का जीवन धारमिक दबाव आर्थिक शोशन और सामाजिक विशमता के कारण एक बोज था जिसे बिना कुछ समझे वाट होता रहा था रहता था पुर्ण जागरन अकास्मत ना होकर अकास्मत का मतलब अचानक ठीक है पुर्ण जागरन अकस्मत या अचानक ना होकर घटनाओं के एक जुट होने पर हुआ इसकी स्थापना में धर्म युद्धों का बहुती मात्वपूर्ण स्थान है 11 और 12 शतापदी के बीच लड़े गए उन युद्धों को धर्म युद्ध की संग्या दी गई जो ग्यान के प्रकाशे आलोकित थे अरब लोगों ने युनान और भारती संपिताओं के संपर्ग से अपनी एक संब्रिद्ध संपिता को विक्सित कर लिया था धर्म युद्धों ने यात्रा और भौगलिक होजों को महत्वदिया इसकी वज़ा से युरोपी लोगों का बातिक विकास हुआ अब लोग चर्च तथा इसाई धर्म की संक्रिणता की खुल कर आलोचना करने लगे इसने चर्च का प्रभाव कम किया इस प्रकार धर्म युद्धों से नवीन विचारों का प्रसार हुआ जिसने पुराने विचारों एवं संस्थाओं को शती पहुचाई पुर्णर जागरन का एक मुख्य कारण था व्यापार का उदय धर्म युद्धों के प्रणाम सुरूप युरोप के पूर्वी देशों के साथ व्यापारिक संबन स्थापित हुए युरोपिय व्यापारी व्यापार के सिलस्ले में विविन देशों में पहुचने लगे जहां वे प्रगतिशील तत्वों से परिचित हुए व्यापार के विकास ने वेनिस, मिलान, फ्लोरेंस, आदी नगरों को जन दिया युरोप के अनेक नगर अंतररस्टिय व्यापार के केंदर बनने लगे परिणाम स्वरुप विमिन देशों के व्यापारियों एवं यात्रियों का निरंतन आवगमन बना रहा जिससे विचारों का आदान प्रजान हुआ इन नगरों के उन्मुक्त वातावरण ने विचारों तथा चिंतन की स्वतंतरता को प्रोच साहिद किया अरगों के माध्यम से युरोप वासियों ने कागज बनाने की कला सेखी पंद्रवी शती में जर्मनी के गुटनबर्ग में टाइप मशीन का अविशकार हुआ कैकस्टन ने इंग्लैंड में छापा खायना स्थापित किया इन अविशकारों ने क्रातिकारी परणाओं हुए पुस्तकों द्वारा ग्यार के प्रसाल से अंदविश्वास कमजोर पढ़ने लगी जिससे लोगों की आत्मिश्वास में प्रिद्धी ली तुर्की के कस्टतुनिया पर अधिकार 1453 इस्वी से कई महतुपूर्ण परिनाम सामने आये कस्टतुनिया पिछले 200 वर्षों से ग्यान, दर्शन तथा कला का केदर था इसलाम के लिए इनकी कोई उप्योगिता ना थी फलता यहां से आजिविका की खोज में हजारों युनानी विद्वान, दर्शनिक, इटली, फ्रांस, जर्मनी, ब्रिटे, आधी देशों में चले गए वे जाते समय प्राचीन, रोम एवं युनान का ग्यान विज्ञान अपने साथ ले गए मंगल सामराज्य से पुनर्जागरण को प्रेड़ना मिली तेरवी शदी में मध्य एशिया के प्रसिद्ध विचेता चंगेज खां की बृत्यु के उपराद कुबलाई खां ने विशाल सामराज्य स्थापित किया था वो स्वयम साहित्य और कला प्रेमी था उसने विबन विश्यों के विद्वानों, कलाकारों एवं साहित्य कारों को राज की ये संडक्षन प्रदान किया था जिससे कला और साहित्य के छेत्र में काफी विद्धी हुई उसने दर्बार में अनेक विद्वान, बाद भिख्शू तथा भारत के गणितक के वजोदिशाचारे विद्वान थे फलस्वरूप, पूर्वी वा पश्यमी विचारों के आदान प्रदान और ज्यान के प्रिचार प्रसाथ का येरोपिय पर जबर्दस्त प्रभाव पड़ा अब हम देखते हैं कि पुनर जागरन का जर्म स्थन जो था इटली क्यों था तो चलिए एक सब्टाइटल होगा हमारा पुनर जागरन का जर्म स्थन इटली कई कारणों से पुनर जागरन की शुर्वात इटली में हुई भूमध्य सागरिये देशों में सबसे अनुकूल स्थिती इटली की ही थी जहां अरब व्यापारियों द्वारा एशियाई देशों से लाया गया समान बिक्ता था यही से एशियाई वस्तू अन येउरोपी देशों में जाती थी इस प्रकार व्यापार एवं सम्रिधी ने इटली में पुनर जागरन की प्रवितियों को अग्रगांग करने के लिए शशक्त आधार प्रुदान किया इटली के रोम, फ्लोरेंस, मिलान तथा वेनीस नगर व्यापार के केंद्र थे इन नगरों का विकास सामन्ती नियत्रन से मुक्त स्वतंत्रवातवरण में हुआ था इन नगरों के शाशक कलाकारों और साहित्यकारों के संड़क्षक थे इन शाशकों ने उन युनानी विद्वानों का स्वागत किया जो कुछ समयपुरु से इटली में आकर बस रहे थे 1453 इसवी में तुरकों ने कस्तुत दुनिया पर अधिकार कर लिया तो वहां से भाग कर आने वाले अधिकांश युनानी विद्वान ने इटली के नगरों में प्रश्चरे लिया तथा कालंतर में अधिकांश वहीं बस गए अब हम पुनरजागरन की उपलब्दियों को देखेंगे तो पुनरजागरन की उपलब्दियों में पुनरजागरन युग में पुराने से सामन जस्सिकर नवीन की शुरुवात हुई जिसने नाकेवल साहित कला एवं विज्ञान को अपितु मानर जीवन के प्रतेक छेतर को प्रभावित किया पुनरजागरन की अन्य विश्विष्टा थी सहत सौंदर्य की उपासना यहाँ उपासना भातिक एवं मानसिक दबाव से मुक्त थी इस काल में अनेक उपलब्दिया हासिल हुई जिसका संश्प्त वर्णन हम निम्लिकित रूप से करते हैं साहित की चत्र में देखते हैं कि पुनरजागरन से पुर्व साहित का स्रिजन केवल लेटिन एवं युनानी भाषाओं में हो रहा था विबिन देशों में लोग अपनी-अपनी मात्र भाषाओं में साहित का स्रिजन करने लगे जिससे इटालियन, फ्रेंच, स्पैनिश, आदी बोल्चाल की भाषाएं विक्सित हुए जन सामानी की भाषा में साहित की रचना, पुनर जागरन की मुख्य विशेशता थी इस यूग में साहित के में धार्मिक विशो के स्थान पर मनश्य की जीवन एवं उसके कारेकलाब को महत्व दिया गया इटली के साहित कारों में दाते, पैट्राक, बुकासियो प्रमुक थे दाते ने अपनी जीवनी, पैट्राप ने अपनी कविताओं और बुकासियों ने अपनी कथाओं से इटेलियन साहिति को सम्रित बनाया दाते ने अपनी डिवाइन कॉमेडी में कालपनिक यात्रा में नर्क और स्वर्क की यात्रा करता है यहां कालपनिक यात्रा मानव पिडावशे शुरू होकर आध्यात्मिक आनन्द पर खत्म होती है पैट्राप ने अपनी कविताओं में प्रकृति का और मनिश के हर्श एवं विवाद का मारविक वर्णग प्रस्तुत किया है उसने अपनी कावे रचनाओं में प्रकृति की सुन्दर्ता एवं मनिश की भावनाओं का चित्रन किया है बुकासियों ने अपनी कहानियों द्वारा संकालिन इटली के धनी संपन परिवारों में व्याप्त नैतिक प्रश्टाचारों को उजागर किया है उसकी इस हास्या रस प्रधान रचनाओं में कहानी कहने की नवीन शैली का विकास हुआ फ्रांस में रैबले ने अपनी गद और पद रचनाओं में उसने हास्य एवं वेंगव मिश्रिच शैली का अनुशरन किया उसने निबंद लेखन प्रारम किया इन निबंदों के विशे मैत्री, शाशन तंत्र, सिक्षा और युद तंत्र से संबंदित निबंदों को लिखा वह ततकालीन सत्ता एवं मद्यकालीन आतन के विरुद डट कर खड़ा हुआ और उसने पर्थम आधुनिक व्यक्ति की उपादी अर्जित की इंग्लैंड में चौसर ने जब लोग कल्यान को सहित का आवरन पहनाया तो अंग्रेजी भाषा पनपने लगी टॉमस मूर ने अपनी विवादित क्रिती यूटोपिया में इंग्लैंड के जन जन में व्याप सामाजिक बुराईयों एवं आर्थिक दोशों का निरुपन किया फ्रांसिस बेकन इस युग के सरुस्रेस्ट डिबंदकार था उसके लेखों की शैली व्याख्यात्मक थी उसने सुक्षमिश्यों पर अपने विचार प्रकट किये विल्यम सेक्सपिर शाहित भाषा शैली एवं प्रस्तुतिकरण के लिए असाधरन रूप से विख्यात है उसने अपनी रचनाओं से मानविय प्रभाओं के सभी पहलों का शशक्त वर्णन किया है उसने शुकान एवं दुखान दोनों प्रकार के नाटक लिखे मर्चंट आउव वैनिस, रोमियो जूलियेट, हैमलेट, मैकबत आदि उनकी प्रमुक रचनाए है पुनर्जागरन की दूसरी उपलब्ति के रूप में हम उनकी राजनतिक उपलब्तियों को देखेंगे राजनतिक में हमारा होगा, राजनतिक छित्र में दाते का नाथ सबसे पहले लिया जाता है उसने अपने कृति दा मुनार्किया में बताया है कि अधार्मिक विश्यों में राजभप्ती ही सर्वपरी है मैक्यावली फ्लोरेंस निवासी थे उसने कुछ ऐसी राज़ती के सिध्धान्तों को पृतिपादित किया जिससे कारण उसे आधुनिक चानक के कहा जाता है उसका यथातवादी दृष्टिकोन साध्य के लिए किसी भी साधन की उप्युक्तता के सिध्धान्त पर अधारित है हमारी अगला पॉइंट होगा कला की शित्र में उसकी उपलब्धियां इस युग में कला का उद्देश प्रकृती से तारतम में स्थापित करना था पुनर्जागरन काल में कला धार्मिक विश्यों से मुक्त होकर यथार्थवादी हो गई पुनर्जागरन काल में कलाकारों ने अपने विशेव तो बाइबिल से लिए किन्तु मानाव का चित्रक इस जगत में उपलब्द संपूर्ण सौंदर्य और शक्ती के साथ किया इस काल में कलाकारों ने युनान और रोम की क्लासिकल शैली से प्रेणा लिए तथा मद्य युगीन गोतिक शैली को बरबर साबित किया सरप्रतम इटली में जियेटो ने परंपरागत वाइन जेन टाइन शैली से हटकर मानव एवं प्रकृती पर अनेक चित्र चित्रित किये जियेटो को चित्रकला का जन्मदाता माना जाता है इटली के तीन कलाकारों लियोनार्दो दिविंसी, माइकल एंजेलो तथा राफिल ने चित्रकला की छित्र में अध्वित्य योगदान दिया लियोनार्दो की चित्रकला की विशेष्टा, सादगी तथा भावभी व्यक्ति, प्रकाश और छाया रंगों का उप्युक्त चयन और शरीर के प्रतेग अंगों का सुभाविक एवं सुन्दर पदर्शन था उनके चित्रों में लास्ट सूपर और मुनालिसा सर्वस्रेष्ट है मुनालिसा किसी सुन्दरी का चित्र नहीं लेकिन उस साधरन सी महिला की रहस्यमई मुस्कान का अर्थ दर्शक आज तक अपने अपने धंग से लगाते है इसके पशाथ हम स्थापत्य कला के चित्र में देखेंगे इस काल में मुर्तिकला, मुर्तिकार जितने शौरे से मूर्त करने में सक्षन था उतना ही करुणा का इस काल की मुर्तियां भी धर्म के बंधन से मुक्त हो गई थी इस काल में गिवेती, दुनाद तेलो और माइकल जैसे मुर्तिकार प्रमुक थे उन्होंने इसा एवं मर्यम की ही नहीं वरन समकालिन प्रमुक व्यक्तियों की मूर्तिया मनाई इटली की मूर्तिकला, इंग्लैंड, फ्रांस, जर्मनी, स्पैन की कला से प्रभावित हुई हमारा अगला उप्षिर्शक होगा संगीत संगीत में हम देखते हैं कि इस काल में संगीत की छित्र में भी काफी उन्नती हुई कारण यह था कि मत्यकाल में गिर्जागरों में संगीत निशिद था पर जब मार्टिन लूथर ने अपना धर्म चलाया तो नवीन धर्म के गीतों का प्रादुर भाव हुआ लूथर ने धार्मिक तथा कुछ अन्य गीतों का संकलन किया मासकिन दास इटली के अन्य संगीत अग्योग के सहयोग से पुनरजागरन कालीन नवीन शहली को जन दिया वाईलें हापसीकाड वादी अंतर काफी लोग प्रिये हुए अगला उपसरशक होगा हमारा विज्ञान के शित्र में आधुनिक काल में विज्ञान को पुनरजागरन की ही देन माना जाता है इस काल में विज्ञानिकों ने कई उपलब्दियां हासिल की जिनके आधार पर आज भी विज्ञानिक कार्य कर रहे हैं पुनरजागरन काल के विद्वान प्राचीन विद्वानों के कतन में सौटी पर कसना चाहते थे इससे विग्यान की काफी उनती हुई फ्रांसिस बेकिन ने बताया कि मानश्य के चारों और घटिक घटनाओं का अध्यन करना चाहिए इसके पश्चाल इन घटनाओं के कारणों का प्रयोगात्मक विधी से जाच करनी चाहिए प्रयोग विश्वास की सत्यता की जाच के लिए उता है इसी प्रयोगात्मक विध्यानी पदती का इस युग में सुत्रपात हुआ इसी क्रब में कॉपनिकस ने सोर मंडल की खोज की गैलेलियों ने अंतरिक्स दुर्बिन का अविश्कार किया जर्मन वैग्यानिक कैपलर ने गणित के मात्यम से ग्रहों के मार की दिर्ग्रवर्तिय बताया न्यूटर ने गुरुतुकर्शन के सित्धांत को पृतिपादित किया इस काल में रसायन के छित्र में पेरासेल्स, हेलमोट, आदी के योगदान दिया डेकार्थ ने बीजगणित का उप्योग जैमिती में करना सिखाया अंत में जब हम इसका निशकर्श करेंगे तो हम पाएंगे कि पुनर जागरन की उपलब्धियों के विशे में हम देखते हैं कि पुनर जागरन के काल के महत्व पर हम मुल्यांतन करेंगे या निशकर्श देखेंगे तो हम पाएंगे कि पुनर्जागरण ने प्राचीन प्रेड़नाओं के आधार पर एक ऐसा प्रयोग शुरू किया जो उस युग की परिस्थितियों से सामन जस्य कर सकता था इस काल में विद्वानों ने मानव संसार को संब्रिद बनाने के लिए सिक्षा प्रदान की पुनर्जागरण ने तर्क और विवेक को प्रतिस्थित किया तथा पुरानी धार्मिक विचारधाराओं और परंपराओं को जपचोड दिया इस तरह से हम पाते हैं कि पुनर्जागरण का काल जो था वा नकेवल राजनितिक बलकि सामाजिक, आर्थिक, संस्कृतिक सभी पहलों को प्रभावित करता है और इस पुनर्जागरण ने यह जता दिया कि मानव जो था वो धर्म से बंद के नहीं रह सकता था वा धार्मिक बंदनों से आजाद हो गया, धर्म को कसोटियों पर परखने लगा और कई नवीन अविश्कार इस दौर में हुए इस काल में साहित, संगीत और चित्रकला, मूर्तिकला, स्थापतिकला इन सब के विविद आयाम भी काफी प्रभावित हुए और काफी उनती दर्श की गई इस काल की उप्योगिता और महतों पर विविन इतिहास करों ने भरपूर प्रकाश डाला है और उन सब के प्रकाशुक पर अगर हम विस्तार पुर्वक अध्यन करते हैं तो हमें यह स्वस्थ हो जाता है कि पुनरजागरन काल की उपलब्दिया अबोध पुर्व रही इसने विश्व इतिहास को काफी प्रभावित किया और इसने आने वाली घटना क्रमों के निर्माण का एक प्रिष्ट भूमिका कारे किया जिसने व्याश्विक इतिहास को बदलने में और मतिकालन इतिहास को सम्रित बनाने में काफी महतुपूर भूमिका का निर्वाहन भ होंगे आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद